आप सभी को मेरा नमस्कार। विजयदशमी के इस पावन पर्व पर आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। विजयदशमी हमारे प्रमुख त्योहारों में से एक है। विजयदशमी का अर्थ है विजय प्राप्त करने वाली दशमी। आश्विन शुक्ल पक्ष की दशमी को विजयदशमी के रूप में मनाया जाता है। इस पावन विजयदशमी के दिन मां दुर्गा ने महिषासुर का वध करके उस पर विजय प्राप्त की थी और इसी दिन श्री राम जी ने लंकापति रावण को युद्ध में हराकर उसका वध किया था। इसीलिए विजयदशमी को दशहरा भी कहा जाता है। दशहरा का अर्थ है दशानन की हार। विजयदशमी को बुराई पर अच्छाई की, असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक माना जाता है। दोनों ही रूपों में यह शक्ति की पूजा का पर्व है, शस्त्र पूजन की तिथि है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन जो कार्य आरंभ किया जाता है उसमें विजय प्राप्त होती है। प्राचीन काल में राजा महाराजा विजयदशमी के पावन दिन विजय प्राप्ति के लिए प्रार्थना कर युद्ध के लिए प्रस्थान करते थे। आज के दिन लोग शस्त्र पूजा करते हैं और नया कार्य जैसे बही खाते लिखना, नया बिजनेस शुरू करना, बीज बोना आदि की शुरुआत करना शुभ माना जाता है। विजयदशमी के दिन जगह जगह मेले लगते हैं, रामलीला का आयोजन किया जाता है, लंकापति रावण का विशाल पुतला बनाकर उसे जलाया जाता है। यह पावन विजयदशमी का पर्व हर्ष, उल्लास तथा विजय का प्रतीक है। विजयदशमी के दिन मंदिर में नया झाड़ू दान करने से जीवन में आ रही सभी प्रकार की बाधाओं से मुक्ति मिलती है। आज के दिन किया गया दान विशेष रूप से फलदायी माना जाता है, परंतु याद रहे, आप जो भी दान करें वह गुप्त दान करें तथा उसके बारे में किसी से बात ना करें। आज के दिन शमी वृक्ष की पूजा करने का विशेष महत्व है। यदि आपके जीवन में धन संबंधी समस्याएं चल रही हैं तो विजयदशमी के दिन प्रदोष काल में शमी वृक्ष की पूजा करें और इस मंत्र का जाप करें। शमी शम्यते पापम शमी शत्रु विनाशिनी, अर्जुनस्य धनुर्धारी रामस्य प्रियदर्शिनी, करिष्यमाण यात्राया यथा कालम सुखम मया, तत्र निर्विघ्न कर्तृतव भव श्री राम पूजिता। पुराणों के अनुसार भगवान श्री राम ने शारदीय नवरात्र की शुरुआत की थी। भगवान राम ने रावण के साथ युद्ध करने से पहले शरद ऋतु में महिषासुर मर्दिनी आदि शक्ति भवानी का पूजन किया था। जब रावण ने देवी सीता का हरण कर लिया था, तब भगवान राम ने माता सीता को छुड़ाने के लिए लंका पर चढ़ाई करने से पहले देवी दुर्गा की आराधना की थी, ताकि वह उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकें। श्री राम को यह भली भांति पता था कि देवी के पूजन में उन्हें नीले कमल के फूल अर्पित करने से वह जल्दी ही प्रसन्न हो जाती हैं। अतः श्री राम ने हनुमान को 108 नीले कमल के फूल लेने के लिए भेजा। भगवान राम से आज्ञा लेकर हनुमान आकाश में उड़ गए और नीले कमल के फूल खोजने लगे। हनुमान ने एक झील में नीले कमल खिले हुए देखे। उन्होंने सावधानी से 108 नीले कमल के फूल तोड़ लिए तथा उन्हें 3 बार गिनकर राम जी के पास ले गए। तब श्री राम भगवान ने दुर्गा माँ की मूर्ति बनाकर उनकी पूजा की और कहा, जब तक मैं अपनी पूजा पूरी नहीं कर लेता तब तक मैं यहाँ से नहीं हिलूंगा। हे देवी भगवती, मेरी पूजा को स्वीकार करें। श्री राम भगवान ने विधि विधान से आदि शक्ति दुर्गा की पूजा करना शुरू किया। फिर उन्होंने देवी भगवती के 108 नामों का जाप किया और प्रत्येक नाम के लिए एक नीले रंग का कमल देवी को अर्पित किया। जैसे ही वह अंतिम नाम ब्रह्मवादिनी का जाप करने वाले थे, उन्होंने पाया कि कमल का फूल नहीं बचा। पूजा में एक फूल कम पाकर उन्होंने अपनी एक आंख देवी दुर्गा को समर्पित करने की ठान ली। भगवान राम के नेत्रों को कमल नयन कहा जाता है। भगवान राम की भक्ति भावना से प्रसन्न होकर शक्ति स्वरूपा देवी ने उन्हें दर्शन दिए और विजयी होने का आशीर्वाद दिया। उसके पश्चात देवी स्वयं भगवान राम के अस्त्र शस्त्रों में विराजित हो गई। मर्यादा पुरुषोत्तम राम जी ने देवी सीता की रक्षा के लिए अधर्मी और अन्यायी रावण को युद्ध के लिए ललकारा और 10 दिन तक उससे युद्ध किया। भगवान राम ने आश्विन शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को मां दुर्गा से प्राप्त दिव्यास्त्र की मदद से रावण का वध किया था। श्री राम जय राम जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम। महाभारत काल में जब कौरवों द्वारा पांडवों को 12 वर्ष तक वनवास और 1 वर्ष तक अज्ञातवास दिया गया था, तो अज्ञातवास के दौरान अर्जुन ने अपने धनुष बाण को शमी वृक्ष के नीचे छिपा दिया।
और विराट राजा के यहाँ नौकरी करने लगा। एक दिन विराट राजा का पुत्र उत्तर कुमार गायों की रक्षा के लिए कौरवों से लड़ने गया। तब शत्रुओं की प्रबल सेना देखकर उत्तर कुमार ने रणभूमि से भागने का प्रयास किया। तब अर्जुन ने उसे रोककर अपने धनुष बाण शमी पेड़ से निकाले और शत्रुओं पर विजय प्राप्त की। इस प्रकार विजयदशमी प्राचीन काल से ही अधर्म पर धर्म की, बुराई पर अच्छाई की, असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक बन गया। आइए अब जानते हैं विजयदशमी की पूजा विधि। विजयदशमी के दिन सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर श्री राम की फोटो अथवा मूर्ति को साफ करके पूजा स्थल में रखें। उसके बाद शस्त्रों को साफ कर लें, बही खाते आदि को शुद्ध कर लें। फिर लाल कपड़े के ऊपर शस्त्रों तथा बही खातों आदि को रखकर उन्हें गंगा जल का छींटा दें। इसके बाद हल्दी, चंदन, कुमकुम आदि से सब चीजों पर तिलक लगाएं और बही खाते के ऊपर स्वास्तिक बनाएं। स्वास्तिक बनाने के बाद बही खाते पर पुष्प तथा अक्षत चढ़ाएं। पुष्प और अक्षत अर्पित करने के बाद बही खातों तथा शस्त्रों पर शमी के पत्ते चढ़ाएं और उसके बाद भगवान श्री राम की विधि विधान से पूजा करें और पूजा करते हुए इस मंत्र का जाप करें। नीलांबुज श्यामल कोमलांग सीता समारोपित वाम भागम पाणो महाशायक चारु चापम नमामि रामं रघुवंशनाथम। अर्थात जो कमल की तरह नीले रंग के और कोमल अंगों वाले हैं, जिनके वाम अंग में सीता माता हैं, जिनके हाथों में एक दिव्य तीर और एक सुंदर धनुष है, मैं उस रघुवंशी राम की प्रार्थना करती हूँ। आइए अब सुनते हैं श्री राम जी की स्तुति। श्री रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भाव भय दारुणम, नव कंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम, कंदर्प अगणित अमित छवि नव नील नीरज सुंदरम, षटपीत मानहु तड़ित रुचि शुचि नोमि जनक सुतावरम। भजु दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम, रघुनंद आनंद कंद कौशल चंद दशरथ नंदनम।
सिर मुकुट कुंडल तिलक चारु उदारु अंग विभूषणम। आजानु भुज शर चाप धर संग्राम जित खर दूषणम। इति वदति तुलसीदास शंकर शेष मुनि मनरंजनम। मम हृदय कुंज निवास कुरु कामादि खल दल गंजनम। मनु जाहि राचेउ मिलहि सो बरु सहज सुंदर सावरो। करुणा निधान सुजान सिलु स्नेहु जानत रावरो। एहि भांति गोरी असीस सुनि सिय सहित हिय हर्षियली। तुलसी भवानी पूजी पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली। जानी गोरी अनुकूल सिय हिय हर्षु न जाई कही। मंजुल मंगल मूल वाम अंग फरकन लगे। जय श्री राम। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में जय श्री राम लिखना ना भूलें।